नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NHR NEWS के यूट्यूब चैनल में। आज Nepal से एक बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है कि Nepal ने भारत को दी बड़ी टेंशन, चीन के साथ महत्वाकांक्षी BRI project पर फिर शुरू होगी बातचीत। दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखें, तभी आपको पता चल पाएगा कि Nepal और चीन के संबंध से भारत को लगा बड़ा झटका। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग की एक महत्वाकांक्षी योजना है, जिसके जरिए चीन की योजनाएं एशिया को अफ्रीका और यूरोप के साथ जमीनी और समुद्री मार्ग से जोड़ने की है। हालांकि चीन इस परियोजना के पीछे गरीब देशों को भारी मात्रा में कर्ज देकर उन्हें अपना आर्थिक गुलाम बना रहा है। Nepal में शेर बहादुर देउबा के नेतृत्व में नई सरकार बनने के बाद भारत के साथ अच्छे संबंध की उम्मीद जताई जा रही थी, लेकिन पिछले प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली के कार्यकाल में सीमा सहित कई मुद्दों पर भारत और Nepal के रिश्ते काफी नाजुक मोड़ पर पहुंच गए थे। लेकिन अब देउबा सरकार ने भी ओली की राह पर चलते हुए चीन के साथ बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव पर दोबारा बातचीत शुरू कर दी है। गरीब देशों को कर्ज के जाल में फंसाना चाहता है चीन। 2017 में Nepal ने किया था इस प्रोजेक्ट पे हस्ताक्षर। भारत के कारण अब तक Nepal ने नहीं दी थी मंजूरी। जब Nepal ने 2017 में BRI समझौते पर हस्ताक्षर किए थे, इसे नेपाल चीन संबंधों में एक महत्वपूर्ण क्षण के रूप में देखा गया। चीनी कार्यक्रम के तहत एक भी परियोजना शुरू नहीं होने के कारणों पर भी सवाल उठे। बताया जाता है कि भू राजनीतिक स्थिति के कारण Nepal सरकार ने चीन की इस परियोजना के खिलाफ अभी तक अनिच्छा दिखाई थी। Nepal अभी तक भारत और अमेरिका के नाराज होने के कारण इस परियोजना को मंजूरी देने से आनाकानी कर रहा था। आपको बता दें कि प्रचंड के पीएम रहते साइन हुई थी यह चीन के साथ डील, और भारत को इस प्रोजेक्ट से होने वाला है बहुत बड़ा नुकसान। भारत के पांच पड़ोसी देश चीन के BRI project का हिस्सा है। इनमें पाकिस्तान, Nepal, बांग्लादेश, म्यांमार और श्रीलंका शामिल है। इन देशों में चीन अपने पैसे से इंफ्रास्ट्रक्चर विकसित कर रहा है। ऐसे में इन देशों के ऊपर चीनी कर्ज की मात्रा दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है और ये सभी देश चीन के हो जाएंगे गुलाम। हमारी वीडियो अच्छी लगी तो शेयर, कमेंट, लाइक कर दीजिए। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि Nepal की हर नई अपडेट आप तक पहुंच सके।